हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं rrb group d new bharti 2022 को लेकर, जैसा कि आप लोग अभी स्क्रीन पे देख रहे होंगे। तो इसमें से तेरह हज़ार पाँच सौ अठारह पोस्ट आया हुआ है, बट यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए पर स्टूडेंट के लिए खतरा, ये क्यों, ये सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। ये पोस्ट का नाम है gatemen, इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में जानेंगे और क्वालिफिकेशन के बारे में जानेंगे। अब देखिए जो तेरह हज़ार पाँच सौ अठारह जो अभी पोस्ट निकल के आई है उसका 2019 वाले एग्ज़ाम पे क्या फ़र्क पड़ेगा, क्या असर पड़ेगा, ये सारा हम आपको बताने वाले हैं, जैसा कि आप लोग बिल्कुल देख रहे होंगे स्क्रीन पे। तो दोस्तों चलिए हम इसके बारे में बिल्कुल डिटेल्स में जानते हैं। उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के बीच शेयर करिए, और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक भी करना बिल्कुल ना भूलिएगा, क्योंकि हम लोग पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में इससे रिलेटेड देने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए हम लोग जानते हैं इसके बारे में पूरी डिटेल्स, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे। तो देखिए इसको समझने से पहले सबसे पहले हम लोग 2019 का जो यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो रिक्रूटमेंट आया था उसके बारे में जान लेते हैं। असिस्टेंट देखिए सारा है, इसमें आपको कहीं भी जो gatemen है gatemen का पोस्ट यहाँ पे नहीं मिलेगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं। तो हॉस्पिटल असिस्टेंट यहाँ पे ट्रैकमैन मेंटेनेंस ग्रेड फोर यहाँ पे सारा कुछ दिया हुआ है, बट आपको यहाँ पे गेट्स में नहीं मिलेगा। अब अगर हम यहाँ पे देखिए बात करें नेक्स्ट, यहाँ पे 2018 वैकेंसी का, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये दो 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 हज़ार अठारह की वैकेंसी है। इसमें आप लोग देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल जितने भी यहाँ पे सारे दिए गए हैं, तो आप लोग को चलिए हम यहाँ पे दिखाते हैं। इसमें जब देखिएगा आपको 27 नंबर पे यहाँ पे gatemen की वैकेंसी यहाँ पे मिलेगी, ट्रैफिक gatemen की, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे। बट यहाँ पे देख सकते हैं कि 2018 में बिल्कुल इसकी वैकेंसी सॉरी 2019 में नहीं दी गई है। अब देखिए यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि स्टूडेंट नाराज़ क्यों है इसके बारे में, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अभी जो इसके यहाँ पे देखिए तो देख सकते हैं अभी इसके जो rrb group d तेरह हज़ार पाँच सौ अठारह पोस्ट जो यहाँ पे हम लिखे हुए हैं gatemen की, तो वो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे साफ-साफ लिखा गया है। ये जो पोस्ट है आज ही देखिए अपडेट किया गया है, इसके ऑफिशियल साइट पर से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि हम देखिए डाउनलोड कर रहे थे डाउनलोड नहीं हुआ, जिसके कारण से स्क्रीनशॉट लिए, तो हो सकता है कि आपका ठीक से अभी स्क्रीन पे दिखाई नहीं देता होगा। बट यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये जो पोस्ट है तेरह हज़ार पाँच सौ अठारह, यह एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पे रिजर्व कर दिया गया है। आप लोग देख सकते हैं, इतना तो दिखाई देता होगा आपको, यहाँ पे देख लीजिए। तो देखिए ये इस वीडियो में बस हम यही कहना चाहेंगे कि तेरह हज़ार पाँच सौ तेरह हज़ार पाँच सौ अठारह जो पोस्ट है, जो पहले से ही ग्रुप डी में जॉब कर रहे हैं, बस उन्हीं को यहाँ पे प्रमोशन देके gatemen बनाया जाएगा। बट ये देखिए मेरे ख्याल से सही नहीं लगता है, क्योंकि अगर जो स्टूडेंट को जॉब नहीं मिला है उनके लिए भी तेरह हज़ार पाँच सौ अठारह पोस्ट बहुत ही शानदार पोस्ट होती है। ये अगर अलग से निकाल दिया जाए या 2019 वाले फॉर्म में ही इंक्लूड किया जाए तो जो स्टूडेंट दिन रात मेहनत कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी हो सकती है और कट ऑफ भी डाउन जा सकता है। तो देखिए इस वीडियो में बस हम यही जानने वाले हैं। बस आप लोग क्या करिए, वीडियो को शेयर करिए कि ताकि जो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड है उनके तक भी ये न्यूज़ पहुंचे कि इस पोस्ट का अलग से जो यहाँ पे रिजर्व निकाले हुए हैं, जो पहले से ही जॉब में एक जॉब में है दूसरा जॉब यहाँ पे ले रहे हैं, उनके लिए हम यहाँ पे बताना चाहेंगे कि अलग से जॉब अगर निकाल दिया जाए या 2019 में इंक्लूड किया जाए तो स्टूडेंट के लिए बहुत ही शानदार वैकेंसी बन सकती है। तो दोस्तों आज के लिए यही अपडेट था, मिलते हैं फिर नेक्स्ट अपडेट के साथ। जय हिंद।